नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, आज सुबह की बात है, UPSC CSE mains GS paper 1 conduct किया गया था। उसी पेपर की डिस्कशन ब्रीफली मैं आपके साथ इस वीडियो में करने वाला हूं। हम लोग ब्रीफली बात करेंगे किस किस तरह की अप्रोचेज आप लोग फॉलो कर सकते थे अलग अलग सवालों में, and I will discuss about the question of geography in particular, and बाकी क्वेश्चंस के बारे में भी मैं टच अपॉन करूंगा uh, कि किस तरीके से current affairs की जो नॉलेज थी वो इस साल के पेपर में काफी ज्यादा काम आती है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जीएस 2021 के ब्रेकअप के बारे में। सो, इसमें सबसे बड़ा वेटेज आपको देखने को मिलता है ज्योग्राफी का, जिसमें कि 44% की वेटेज दी गई है, 110 मार्क्स का वेटेज दिया गया है। एंड प्रिसाइजली बात करें तो कुल मिला के 9 क्वेश्चन हैं जो कि ज्योग्राफी से पूछे गए हैं। ये थोड़ा सा ज्यादा है as compare to previous years. Society के केस में आपकी जो वेटेज है वो 26% की दी गई है एंड जो वेटेज है वो 65 मार्क्स की दी गई है। कुल मिला के 5 सवाल पूछे गए थे। Art and culture very surprisingly just one question was asked, और वो भी आपको बता दूं बहुत ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, मात्र 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था। मॉडर्न इंडिया से सवाल थोड़े इस बार आपको ज्यादा देखने को मिले हैं। आ, कुल मिला के आपको 3 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। कुल मिला के 40% की जो वेटेज है, 40 मार्क्स की जो वेटेज है वो देखने को मिलती है from topic of modern India. And एक क्वेश्चन पूछा गया after very very long gap in the topic of post independence. आज से 8 साल पहले 2013 में UPSC ने सवाल पूछा था, उसके बाद कोई सवाल नहीं। And now we have a question in 2021 from the topic of post independence. World history से अगेन वन क्वेश्चन पूछा गया है फॉलोइंग the normal pattern जो कि अभी तक UPSC फॉलो करता आया था। हाँ, पिछले साल नहीं था, लेकिन उसके पहले 2016 से हर साल एक सवाल पूछा ही जाता था मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री से। और इस बार का जो सवाल था बल्कि वो 15 मार्क्स का सवाल था, but it was a very very straightforward question, तो आप उसका जवाब दे सकते थे। सो, बात करेंगे डिटेल में आगे जाके कि इसका ब्रेकअप हम लोग कंपेयर भी करेंगे। जो इंस्ट्रक्शन थी बिल्कुल सेम थी, कोई कोई दिक्कत नहीं थी। 1 टू 10 क्वेश्चन 150 वर्ड्स में, 11 टू 20 क्वेश्चन आपको 250 वर्ड्स में ही लिखने थे, इसमें कोई बदलाव आपको नहीं देखने को मिला था। चलिए शुरू करते हैं, बात करेंगे चीजों के बारे में डिटेल में। मेरा नाम है अनिरुद्ध। अगर आप लोग इस लेक्चर की पूरी की पूरी पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, मुझसे संपर्क में आना चाहते हैं, तो ये टेलीग्राम चैनल को फॉलो कीजिए अनिरुद्ध सर ऑफिशियल के नाम से। और इसके अलावा आप लोग डेफिनेटली हमें फॉलो कीजिए on the Unacademy app using this particular handle. अगर हम हिस्ट्री की बात करें, एज you can see कोई बहुत एग्जैक्ट पैटर्न देखने को नहीं मिलता है, बहुत ही उबड़ खाबड़ पैटर्न है। आर्ट एंड कल्चर में एज you can see ऊपर नीचे ये लाइंस बन रही हैं। सिमिलरली मॉडर्न इंडिया में पहले 65 मार्क्स, फिर 10 मार्क्स, फिर 50 मार्क्स, 25 मार्क्स, 40 मार्क्स। ये पैटर्न हमने पिछले 5 साल का देखा है। 2017 से आप लोग देखते आए हैं कि पहले 65 मार्क्स का वेटेज आया, फिर 10 मार्क्स का आया, फिर 50 मार्क्स का आया, फिर 25 मार्क्स का आया, फिर 40 मार्क्स का आया। आर्ट एंड कल्चर में अगेन 10 मार्क्स, 35 मार्क्स, 10 मार्क्स, 50 मार्क्स या फिर 10 मार्क्स। तो ये आप कह सकते हैं कि जी हाँ, हर ऑल्टरनेट ईयर एक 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 सवाल आता है, लेकिन बीच में सडनली बड़ी बड़ी पीक्स आती हैं। But again no such pattern as you can see over here. Same goes for modern India, कोई पैटर्न देखने को नहीं मिलता। यहां पर एक पैटर्न आता है, हर साल एक एक सवाल देखने को मिल रहा है, और यहां पर after a gap of many many years you see one very simple question on topic of post independence. तो ये थी कुछ बेसिक सी कहानी रिगार्डिंग हिस्ट्री। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इंडियन सोसाइटी के बारे में।
अगर हम लोग बात करें सोसाइटी की तो यहाँ पर डेफिनेटली एक बहुत अच्छा पैटर्न देखने को मिल रहा है, एक्सेप्ट द ईयर ऑफ 2018 जिस साल सोसाइटी को बहुत ज़्यादा वेटेज दी गई थी। ओवरऑल सोसाइटी की जो वेटेज है ये लगभग 70 मार्क्स के आसपास की रहती ही रहती है। इनफैक्ट आप लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हर साल 5 से 6 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसका मतलब साफ है कि अगर आप लोग अगले साल की तैयारी कर रहे हैं, इंडियन सोसाइटी के टॉपिक को आप लोग बिल्कुल भी लाइटली नहीं ले सकते हैं। इनफैक्ट ये वाले क्वेश्चंस काफी स्कोरिंग भी होते हैं। कुछ बच्चे इसमें गलती करते हैं, काफी जनरल तरीके से इन आंसर्स को लिखने की कोशिश करते हैं, लेकिन I would strongly suggest against that. आपको इन क्वेश्चंस को जनरल तरीके से अप्रोच नहीं करना है। In fact you have to approach them in a very very detailed manner और एक सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच आपको ऑफर करनी है, तभी जाकर आप लोग यहाँ पे जस्टिस करवा पाएंगे। एंड जो इस साल सबसे बड़ा सरप्राइज हमें देखने को मिला वो था ज्योग्राफी का। इस साल ज्योग्राफी ने एक नया रिकॉर्ड यहाँ पे कायम किया है, because UPSC ने ज्योग्राफी में 110 मार्क्स के सवाल को पूछा है, which is really really surprising. Almost यहाँ पर 50% के आंकड़े को टच कर दिया ज्योग्राफी ने इस बार यूपीएससी जीएस पेपर 1 में। ज्योग्राफी में पैटर्न कंसिस्टेंट देखने को मिल रहा है। अगर आप लोग इसका पैटर्न और पीछे जाकर के भी देखेंगे, 2013 से भी जाकर के देखेंगे, you will realise कि UPSC ज्योग्राफी को हर साल काफी अच्छी खासी वेटेज देती आई है, फिर भले वो प्रीलिम्स हो, फिर भले वो मेंस हो। और इस साल भी मेंस में 2021 के मेंस में यूपीएससी ने उसी पर्टिकुलर चीज को फॉलो किया है एंड 44% का जो आपके, आपके जो क्वेश्चंस हैं वो ज्योग्राफी के टॉपिक में से पूछे गए हैं। नाउ ये था आपका ब्रीफ सा पैटर्न। I think इससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा कि आपको आने वाले टाइम में किस तरीके से तैयारी करनी है। पोस्ट इंडिपेंडेंस को लेकर और वर्ल्ड हिस्ट्री को लेकर अगेन आपको बोल दूं, बहुत घबराने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ज्यादा इन डेप्थ आपको जाने की जरूरत नहीं है। ऊपर ऊपर से भी पढ़ेंगे, अगर सवाल करने लायक होगा तो आप कर पाएंगे, अगर बहुत मुश्किल सवाल होगा तो फिर वो छोड़ने के लिए ही आपका सवाल होता है। बट इस साल सवाल दोनों आसान थे और इसीलिए उनको अटेम्प्ट करना बनता था। अगर हम लोग ब्रीफली, बहुत ही ब्रीफली अगर हम बात करें इन क्वेश्चंस की, तो ये आप देख सकते हैं ये वाला जो पहला क्वेश्चन है इसको तो हम लोग डेफिनेटली आर्ट एंड कल्चर के एरिया में डालेंगे। सेकंड क्वेश्चन को भी I am, we can put it इधर in the area of art and culture, या फिर अगर ज़्यादा ही प्रिसाइजली बात करें तो इसको हम लोग मॉडर्न इंडिया के एरिया में डाल सकते हैं। सो यहाँ पर uh, मैं थोड़ा सा I want to put it in the area of art and culture because I believe कि इसको, इस जिस सोच से ये सवाल को बनाया गया है वो कहीं ना कहीं हमारे जो कल्चरल मूवमेंट्स थी उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। But anyways, apart from the fact कि इसको हम लोग किस कैटेगरी में डालने वाले हैं, uh, ये आपके दो सवाल थे जो कि art and culture slash modern India के थे, और उसके बाद ये वाले आपके दो सवाल उसके बाद आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 जो कि मॉडर्न इंडिया का था, to what extent did the role of moderates prepare a base for the wider freedom movement, and then we have this question, bring out the constructive programs of Mahatma Gandhi during non-cooperation movement and the civil disobedience movement. खैर, और इसके बाद आपके जो बचे हुए सवाल आते हैं, then we have this particular question from the topic of post independence. As you can see over here कि इसमें भारतीय रियासतों के एकीकरण की प्रक्रिया में प्रमुख जो आपके मुख्य प्रशासनिक मुद्दे मुद्दों और एवं सामाजिक सांस्कृतिक समस्याओं का आकलन कीजिए। आपको बताना है कि जब इंटीग्रेशन प्रोसेस चल रहा था इंडियन प्रिंसली स्टेट्स का, आपको मालूम होगा आफ्टर इंडिपेंडेंस जो एक बहुत ही बड़ा प्रोसेस चलाया गया था जिसमें हमारे मेन लीडर सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, उसमें क्या क्या एडमिनिस्ट्रेटिव और सोशो कल्चरल दिक्कतें सामने आई थी, उसके बारे में आपको यहाँ पे वर्णन करना था। एंड उसके बाद आपके सीधा क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं ज्योग्राफी से। I would like to point out over here, as you can see, ये आपका क्वेश्चन ज्योग्राफी का है, question number 4। Then question number 5 भी आपका यहाँ पे ज्योग्राफी का है, क्वेश्चन नंबर 6 भी आपका ज्योग्राफी का है, क्वेश्चन नंबर 7 भी आपका ज्योग्राफी का है, क्वेश्चन नंबर 8 भी आपका ज्योग्राफी का आपको देखने को मिल जाता है। एंड इसके बाद अगर आप फिर से कंटिन्यू करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये क्वेश्चन नंबर 14 भी आपका ज्योग्राफी का है, क्वेश्चन नंबर 15 भी आपका ज्योग्राफी से पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 16 भी आपका ज्योग्राफी से पूछा गया है, एंड then question number 17 भी आपका ज्योग्राफी से पूछा गया है। कुल मिला के 4 एंड इसके पहले आपके फाइव, कुल मिला के 9 क्वेश्चंस आपके ज्योग्राफी के टॉपिक में से पूछे गए हैं। एंड then finally अगर हम लोग बात करते हैं इंडियन सोसाइटी की, तो as you can see over here ये वाले टॉपिक आपके इंडियन सोसाइटी के हैं। Uniqueness of tribal knowledge, examine the role of gig economy in the process of empowerment of women, and then आपके लास्ट के 3 questions objectives of population education की बात हुई है, then what is crypto currency, how does it affect the global society. ना ये क्वेश्चन प्रिसाइजली सोसाइटी का नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ये सोसाइटी और इकोनॉमी की लाइंस के ऊपर बनाया गया है। And finally question number 20, how does Indian society maintain the continuity in the traditional social values, ये वाली चीज भी आपसे पूछी गई है। मैं कुछ कुछ चीजें इसके ऊपर जिनके ऊपर मैं चर्चा करने वाला हूँ। पहले I will talk about my favourite subject that is geography. कुछ ब्रीफ डिस्कशन करते हैं रिगार्डिंग ज्योग्राफी क्वेश्चंस। यहाँ पर बहुत ही ब्रीफली आपको बताऊंगा, डिटेल analysis हम लोग बाद में कभी कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 आप देखें, differentiate the causes of landslides in the Himalayan region and the Western Ghats. तो काफी सिंपल सा आपको यहां पर ब्यौरा बताना था कि दोनों में क्या डिफरेंस है। हिमालयन रीजन में आपको मालूम होगा कि जो आपकी भूस्खलन की दिक्कतें आती हैं वो केवल और केवल मैन मेड रीजंस की वजह से नहीं आती, बल्कि नेचुरल रीजंस की वजह से भी आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर जो नेचुरल रीजंस हैं उसमें भी आपको बताना था कि नेचुरल रीजन में कुल मिला के दो तरह के रीजन आते हैं, एक आपके आते हैं क्लाइमेटोलॉजिकल फैक्टर्स और एक आपके आते हैं जियोमॉर्फोलॉजिकल फैक्टर्स। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है जो कि आपको वेस्टर्न घाट्स में देखने को नहीं मिलेगा। क्लाइमेटोलॉजिकल फैक्टर्स आपको वेस्टर्न घाट्स में देखने को मिल जाते हैं because बारिश की जो प्रॉब्लम है वो हिमालयन में तो है ही, साथ में वेस्टर्न घाट्स में भी देखने को मिलती है because of the south west monsoon season. लेकिन जो जियोमॉर्फोलॉजिकल फैक्टर्स हैं वो प्राइमरीली आपको हिमालयन रीजन में देखने को मिलते हैं। वाई? Because ये वाले जो आपके माउंटेन्स हैं ये यंग फोल्ड माउंटेन्स की कैटेगरी में फॉल करते हैं। और आपको मालूम होगा कि हमारा जो इंडियन प्लेट है वो कंसिस्टेंटली नॉर्थवर्ड मूवमेंट उसकी हो रही है एक पर्टिकुलर स्पीड के ऊपर, जिसके चलते जो भूस्खलन की दिक्कत है ये हिमालयन रीजन में काफी बढ़ चुकी है। एंड ये वाला कारण है जो कि बहुत बड़ा डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर बनता है फ्रॉम the western Ghats का, जो आपका देखने को मिलता है cause of landslides in the Western Ghats.
अगर हम बात करें इसके अलावा जो नेचुरल रीजंस के अलावा जो एंथ्रोपोलॉजिकल रीजंस हैं वो कहीं ना कहीं दोनों में सेम ही हैं, बिकॉज हिमालयन रीजन में भी आपकी जो कंस्ट्रक्शंस हो रही हैं और सिमिलर तरीके से वेस्टर्न घाट्स में भी आपकी जो कंस्ट्रक्शंस हो रही हैं वो गलत तरीकों से, अनसाइंटिफिक तरीकों से पहाड़ों का काटना वगैरह वगैरह, वो सब कारण तो आपको यहाँ पे मेंशन करने ही है, वो इन जनरल कारण बनेंगे दोनों के दोनों एरियाज में। लेकिन जो सबसे बड़ा डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर बनेगा that will be the geomorphological factor. इसके अलावा अगर आप लोग थोड़ा सा और डेप्थ में जाना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे मेंशन कर सकते थे something called as fluvial erosion, यानी कि इसमें जो आपका वाटर की वजह से, जो नदियों की वजह से होने वाला इरोजन है वो भी हिमालयाज में आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपकी लैंडस्लाइड्स की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, बिकॉज यहाँ पर जो नदियाँ हैं उनका फ्लो काफ़ी ज़्यादा है, वो पेरेनियल नदियाँ हैं, लेकिन वेस्टर्न घाट्स में नदियों का फ्लो और उतना उनका उतना आपको जो है उनका जो फ्लो है वो सीजनल देखने को मिलता है। That is why that is also one major difference between the geography of Himalayan region and the Western Ghats, जिसकी वजह से ये वाले डिफरेंसेस आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ये वाला क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर फाइव है ये काफी हद तक सिमिलर है विद वन मोर क्वेश्चन। आप देख सकते हैं, despite India being one of the countries of the Gondwana land, its mining industry contributes much less to its gross domestic product in percentage. और ये वाला आप यहाँ पे माइनिंग की बात करी गई है, यहाँ पर एक और सवाल जो कि माइनिंग की बात करता है, discuss the multi dimensional implications of uneven distribution of mineral oil in the world. तो दोनों के दोनों सवाल कहीं ना कहीं आपके डील करते हैं with the mining industry and more importantly ये डील करते हैं विद द स्ट्रेटेजिक मिनरल्स, जिनकी चर्चा इस पूरे साल में बहुत बार हुई है। हमने मल्टीपल वीडियोस बनाई हैं इस चीज को लेकर, और इस बार जो आपने देखा किस तरीके से तेल के दाम जो बहुत बढ़ गए, तेल के दाम जो सडनली कम हो गए, हमने in fact we also made a video on the topic of global oil war, जिसमें हमने बताया था किस तरीके से अलग-अलग देश जो है वो कोशिश कर रहे हैं ओपेक के साथ लड़ने की, ओपेक प्लस को फॉर्म किया गया वगैरह वगैरह, इस तरह की चीजें भी आपको देखने को मिली हैं। And this is precisely the reason जिसके चलते ये वाला सवाल आपसे पूछा गया है। तो ये जो मल्टी डायमेंशनल इंप्लीकेशंस हैं उसके बारे में आप लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं on various dimensions. For example कुछ ज्योग्राफिकल डायमेंशंस हैं, हम बात करते हैं सोशो इकोनॉमिक डायमेंशंस की बात करते हैं कि जिस देश के पास तेल नहीं है वहां पर तेल के दाम कैसे तेजी से बढ़ रहे हैं। इंडिया में इसका सीधा सीधा इंपैक्ट देखने को मिला है, पेट्रोल के दाम, डीजल के दाम have almost touch the skies. उसके बाद चाइना में भी जब ये दाम बढ़ रहे थे, उसके बाद चाइना और यूएसए ने ये अनाउंसमेंट करी कि वो लोग अपने स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स को रिलीज करेंगे। इवन जापान ने अनाउंसमेंट करी। तो ये सारे के सारे वो देश हैं जिनके पास मिनरल ऑयल के रिजर्व्स अवेलेबल नहीं है, और जिन लोगों के पास रिजर्व्स अवेलेबल थे उन्होंने अपनी उस मोनोपोली का गलत फायदा उठाया। तो यहां पर आप लोग जियोपॉलिटिकल डायमेंशन की बात भी कर सकते हैं कि because of this we also saw some problems between the international relations among the countries because they were not on the same page. तो ये आपका एक मुद्दा बनता है। सोशो इकोनॉमिक डायमेंशन आपको मालूम है कि लोग डिस्ट्रेस में आ गए, लोगों के खर्चे बढ़ गए, लोगों के एक्सपेंसेस बढ़ गए और कहीं ना कहीं इसका एक इंटरनेशनल लेवल पर भी डायमेंशन बनता है। तो ये आपके मल्टीपल डायमेंशन आपको बताने थे, लेकिन उसके पहले ऐसे सवाल में आपको हमेशा इंट्रोड्यूस करना है बाय राइटिंग अबाउट कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन असल में किस तरीके से आपको देखने को मिलता है। इसमें आंसर को बेहतर करने के लिए आपको वर्ल्ड मैप बनाना होगा और दिखाना होगा कि कौन सी कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं जो कि दुनिया भर में ऑयल के रिजर्व्स को कंट्रोल करती हैं। प्राइमरीली वेस्टर्न एशियन कंट्रीज की बात करते हैं, उसके बाद रशिया की बात करते हैं, देन, uh, कुछ आपकी कंट्रीज, uh, वहां पर वेनेजुएला है, कुछ आपकी कंट्रीज इवन अफ्रीका में है। ये कुछ कुछ कंट्रीज हैं जहां पर आपको ऑयल के रिजर्व्स देखने के मिलते हैं, लेकिन बाकी मेनली कंट्रीज आपकी ऑयल को इंपोर्ट करती हैं। इस तरह से मैप दिखाते, आप इंट्रोड्यूस करते, फिर आप लोग इंप्लीकेशंस की बात करते, बिकॉज क्वेश्चन में दो कीवर्ड्स हैं। दो कीवर्ड्स क्या हैं? अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन पहला ये कीवर्ड है और उसके बाद आपको इंप्लीकेशंस की बात करनी है, ये आपका दूसरा कीवर्ड है। तो यहां पर दोनों चीजों को ही आपको इक्वल वेटेज देते हुए बात करनी जरूरी है। खैर, अगर हम लोग ये सवाल की बात करें कि इवन दो इंडिया जो है ये एक बहुत, uh, one of the countries Gondwana land, और गोंडवाना लैंड में आपको जनरली, uh, बहुत सारे मिनरल्स देखने को मिलते हैं, क्या वजह है कि हमारी माइनिंग इंडस्ट्री इतना ज्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं करती है टू our GDP? तो ये वाला अगेन इसमें कई सारे कीवर्ड्स आते हैं, लेकिन इसमें आपको मेनली फोकस करना था कि हमारी जो माइनिंग इंडस्ट्री है उसमें आपको क्या-क्या शॉर्टकमिंग्स देखने को मिलती हैं। तो उसमें आपको अलग-अलग शॉर्टकमिंग्स की बात करनी थी। फॉर एग्जाम्पल कुछ इकोनॉमिक शॉर्टकमिंग्स गवर्नमेंट की तरफ से हैं, उतना पैसा इसमें नहीं दिया जा रहा है। टेक्नोलॉजी की बात करनी है, सेफ्टी की बात करनी है, बिकॉज सेफ्टी मेजर्स अवेलेबल नहीं है तो लोग आपको नहीं मिलते हैं काम करने के लिए। उसके बाद रिफाइनिंग कैपेसिटी हमारी उतनी अच्छी नहीं है। देन हम लोग मेनली इंपोर्ट्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं, जिसकी वजह से इंडिया में हम लोग उतनी कोशिश नहीं करते उसको डेवलप करने की सेक्टर की। इस तरह के आपको अलग-अलग चीज़ों की बात करनी थी। बट इसमें भी आप लोग एक इंडिया का मैप डेफिनेटली बनाएंगे, ये बताते हुए कि इंडिया गोंडवाना लैंड का हिस्सा है, और ये बताते हुए कि भारत में कौन से कौन से इलाकों में आपको अलग-अलग जगहों पे आपको रिसोर्सेज देखने को, मिनरल रिसोर्सेज देखने को मिल जाते हैं, जिसमें मेन फोकस आपका धारवाड़ रीजन में और छोटा नागपुर प्लेटू के इलाके में रहने वाला है। कुछ-कुछ रिसोर्सेज आपको नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी देखने को मिलते हैं, लेकिन ये दो इलाके बहुत बड़ा चंक ऑफ द रिसोर्सेज हैं जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं टुवर्ड्स, uh, इंडियाज मेन रिजर्व्स। बट यहाँ पर because of the backward development वगैरह वगैरह इन सब चीज़ों की बात करते हुए आप लोग बता सकते हैं कि इनका कंट्रीब्यूशन जीडीपी में उतना ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलता है। आप लोग यहाँ पे ये भी बात कर सकते हैं कि इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री असल में उतनी डेवलप्ड नहीं है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से प्रॉब्लम और बढ़ चुकी है कि उतनी ज़्यादा डिमांड आपको इंडस्ट्री से ही नहीं मिल पा रही है। सो ये भी आप लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं, बिकॉज हमारी जीडीपी में जो मैन्युफैक्चरिंग का भी कंट्रीब्यूशन है वो उतना नहीं है जितना कि बाकी देशों में देखने को मिलता है।
अगले सवाल की बात करें, ये वाला जो सवाल है ये इस this is a question as I told you, अगर आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में ज्योग्राफी ने वाटर का जो रिसोर्स है उसको लेकर uh, uh, हमेशा सवाल पूछा जाता ही जाता है। और इसमें जब आप बात करते हैं वाटर रिसोर्सेज की या वाटर यूज की, तो इसमें एनवायरमेंटल इंप्लीकेशंस को लेकर ही सवाल आ रहा है। पिछले सालों से यूनिफॉर्मली इस तरह का क्वेश्चन पूछा ही जाता है। What are the environmental implications of the reclamations of the water bodies into urban land use? तो ये वाला क्वेश्चन हम लोग ऑलमोस्ट काफी ईयर से देखते आ रहे हैं। इसका जो सीधा सीधा आपका आंसर है वो बनता है अर्बन फ्लडिंग का। ये क्वेश्चन आपका बना है। शहरी भूमि उपयोग के लिए जल निकायों से भूमि उद्धार के पर्यावरणीय प्रभाव क्या हैं, उदाहरणों सहित समझाइए। इसमें आपको एग्जाम्पल देना है बेंगलुरु का, इसमें आपको एग्जाम्पल देना है गुरुग्राम का, इसमें आप लोग एग्जाम्पल दे सकते हैं मुंबई का जहां पर कुछ नेचुरल वेटलैंड्स एग्जिस्ट करती थी, कैलकाटा का या फिर कोलकाता का एग्जाम्पल दे सकते हैं जहां पर कुछ नेचुरल वेटलैंड्स एग्जिस्ट करती थी, लेकिन उन वेटलैंड्स को रिक्लेम करते हुए उनका हमने वहां पर बड़ी बड़ी इमारतों को खड़ा किया है, जिसकी वजह से वहां पर काफी ज्यादा दिक्कतें हमें देखने को मिली हैं। यहां पर आप बता सकते हैं कि ये वाली जो एग्जिस्टिंग वाटर बॉडीज थी ये बफर की तरह एक्ट किया करती थी, लेकिन आज वो वाटर बॉडीज वहां पर अवेलेबल नहीं है और इसी वजह से शहरों में बाढ़ की दिक्कतें काफी बढ़ चुकी हैं। सो ये पहले आपको बताना है कि कहां कहां देखने को मिला है। ऐसे केस में मैप बनाना ना बनाना कंप्लीटली ऑप्शनल है, डिपेंड करता है कि आप यहां पे किस तरीके से उसको शो कर रहे हैं। अगर आप कुछ इस तरह का मैप बनाते हैं, फॉर एग्जांपल केवल ये शो करते हुए कि देखो जी भाई, देखो भैया ये इंडिया है और इसमें हमने दिखा दिया कि देखो यहां पर बेंगलुरु में दिक्कत हुई है, यहां पर गुड़गांव में दिक्कत हुई है, यहां पर कलकत्ता में दिक्कत हुई है, तो प्लीज इस तरह के मैप्स को बनाना अवॉइड कीजिए। ये आपको कहीं पर नहीं लेके जाएंगे, कोई आपको जानकारी इसमें, कोई आपको फायदा इसमें नहीं मिलने वाला है। इसमें आपको मार्क्स मिलेंगे जितने अच्छे पॉइंट्स आप लिखेंगे, जितने अच्छे एग्जांपल्स आप देंगे। 2016 में, 2015 में जो चेन्नई में दिक्कतें आई वो भी इसी वजह से दिक्कतें आई। हमने गलत तरीके से, अनसाइंटिफिक तरीके से वाटर बॉडीज को रिक्लेम किया, जिसके चलते ये वाली प्रॉब्लम्स आज हमारे शहरों में बढ़ चुकी है। एंड कंक्लूजन में आप लोग लिख सकते हैं कि स्मार्ट सिटीज का जो एग्जाम्पल है वो कहीं ना कहीं यहीं पर बैठता है कि जी हाँ, हमें रिक्वायरमेंट है स्मार्ट सिटीज की, उसकी मदद से ही हम लोग इन प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम अगले सवाल की बात करें, so this was also very very straightforward question, कहीं ना कहीं आपके current affairs के साथ डील करता है। और ये सवाल not just the current affairs, ये सवाल आपका सीधा सीधा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनके साथ भी सीधा डील करता है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करूं तो mention the global occurrence of volcanic eruptions in 2021 and their impact on regional environment. ये तो सीधा क्वेश्चन है current affairs का। इस साल I am sure आपने सुना होगा दो बड़ी जो वॉल्केनिक इरप्शंस, वैसे तो बहुत सारी वॉल्केनिक इरप्शंस हुई हैं, लेकिन जो दो बड़ी वॉल्केनिक इरप्शंस आपकी इंडोनेशिया की और साथ में आपको स्पेन वाली आपने सुनी होगी।
जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा, अ, यहाँ पर, अ, आसपास के जो जंगल थे उनमें इम्पैक्ट देखने को मिला और आसपास के जो घरों के ऊपर इम्पैक्ट देखने को मिला। लोगों ने अपनी हैबिटेट को खोया, जानवरों ने अपनी हैबिटेट को खोया, लोगों ने अपने घरों को खोया, बहुत सारा, अ, पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ। ये सब चीज़ों के बारे में आपको बात करनी थी। इसमें, अ, जिन बच्चों ने current affairs नहीं पढ़े होंगे वो शायद इसमें कुछ मार्क्स को लूज आउट कर सकते हैं, because global occurrence of volcanic eruptions के बारे में हो सकता है कि आपको जानकारी शायद नहीं हो। लेकिन, अ, इसमें भी इन केस आपको जानकारी नहीं है, आप लोग जनरली बात कर सकते हैं कि जी हाँ, इस साल इस तरीके से वॉल्केनिक इरप्शंस हुई और उसका जो इम्पैक्ट है ये तो आप लोग डेफिनेटली बता सकते हैं, because this is very commonly आप लोग जानकारी दे सकते हैं कि क्या-क्या इसमें दिक्कतें आती हैं अगर एक वॉल्केनो फटता है और एक ज्वालामुखी फटता है तो उसके आसपास जो उसका पर्यावरण है वो किस तरीके से प्रभावित होता है। This is the question, again a very very simple question, I would say nothing to worry about this question. Question number 8, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, कई सारे सालों से डिस्कस करते आए हैं कि इंडिया को सब कॉन्टिनेंट क्यों कहा जाता है। इसमें आप लोग अलग-अलग कारणों की बात कर सकते थे, अलग-अलग कारण क्या बनते हैं। इसमें आपका जो कारण बनता है सबसे पहले तो, अ, अ, जो नंबर 1 आपका कारण बनता है that is कि आपका ज्योग्राफिकल रीजन बनता है, बिकॉज इंडिया जो है वो सेपरेटेड है नॉर्थ में हिमालयाज के साथ और उसके बाद नीचे भी हम लोग एक पेनिनसुला की तरह बने हुए हैं, तो क्योंकि ये अपने आप में एक अलग सी बॉडी लगती है, it is being separated by these huge Himalayas and hence इसको एक सब कॉन्टिनेंट कहा जाता है। आप यहाँ पे ये भी बताएंगे कि इंडिया को कॉन्टिनेंट क्यों नहीं कहा जाता। इंडिया को कॉन्टिनेंट इसलिए नहीं कहा जाता बिकॉज इंडिया जो है वो कॉन्टिनेंट जितना बड़ा नहीं है, लेकिन इसको सब कॉन्टिनेंट इसलिए कहा जाता है बिकॉज इसका जो आकार है वो असल में काफी बड़ा है। और यहां पर आप लोग ना केवल ज्योग्राफिकल डायमेंशन देंगे बल्कि साथ में कुछ कल्चरल या फिर कुछ सोसाइटल डायमेंशन भी दे सकते हैं कि इंडिया में अलग-अलग तरह की सिविलाइजेशंस हमें देखने को मिली हैं एंड इंडिया जो है वो एक ऐसी जगह है जहां पर अलग-अलग तरह की सिविलाइजेशंस की आकर मिंगलिंग भी हुई है। इसका जो सही वर्ड हम लोग इस्तेमाल करते हैं ज्योग्राफी में, जो एग्जैक्ट वर्ड रेफर करते हैं, that is called as peopling. अगर आप लोग जानते होंगे पीपलिंग के बारे में, तो पीपलिंग में मतलब क्या होता है कि अलग-अलग रेसेस का यहां पर आकर जो है इंटरमिंगलिंग हुई है, पीपलिंग हुई है, जिसकी वजह से इंडिया एक सब कॉन्टिनेंट बन चुका है। अलग-अलग तरह के धर्म, अलग-अलग तरह के रिलीजन्स, अलग-अलग तरह के आपको कास्ट, हर तरह की चीजें आपको इंडिया में देखने को मिल जाती हैं and that is why it is also called as a subcontinent. So यहां पर don't just limit yourself to geographical dimensions, कोशिश कीजिए कि आप लोग यहां पर कुछ कल्चरल या सोसाइटल डायमेंशन भी देते हैं, आपके आंसर में और अच्छे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। अगर बाकी के क्वेश्चंस की बात करें ज्योग्राफी की, so briefly mention the alignment of major mountain ranges of the world and explain their impact on local weather conditions. तो ये काफी अगेन ये क्वेश्चन आपका वर्ल्ड फिजिकल ज्योग्राफी से पूछा गया सवाल है। आपको बताना था कि किस किस तरह से जो major mountain range of the world है उनकी अलाइनमेंट कैसे है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप लोग हिमालय की बात करते हैं तो हिमालय की जो इस तरीके से बनी हुई है, बिकॉज ऑफ दिस हिमालय यहाँ पर जो ठंडी हवाएं आती हैं इसीलिए इंडिया में आपको स्नोफॉल प्लेन्स एरिया में देखने को नहीं मिलती है। या फिर अगर हम लोग बात करते हैं कि इंडिया में जो मानसून सिस्टम है वो भी आपका माउंटेन रेंजेस से ही इंस्पायर्ड है, राइट, बिकॉज यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स है तो यहाँ पर आपका ये ओरोग्राफिक रेनफॉल देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर आप लोग बात करते हैं तो इवन आप लोग बात कर सकते हैं regarding the North American continent की किस तरीके से यहाँ पर भी आपका जो मेनली क्या कहते हैं वेदर सिस्टम इंस्पायर्ड है वो रॉकीज ने बहुत बड़ा यहाँ पे इन्फ्लुएंस किया है। यहाँ पर जो आपकी वेस्टर्लीज बारिश लेकर आती हैं वो यहाँ पर लेकर आती हैं। इस सेम थिंग आप लोग बोल सकते हैं regarding the continent of South America, जहाँ पर अगेन एंडीज का एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है और यहाँ पर भी आप लोग बता सकते हैं कि किस तरीके से इन्हीं की वजह से जो आपका लोकल वेदर कंडीशंस है वो इंस्पायर हुए हैं। नॉट जस्ट दिस, इसके बाद आप लोग जो लोकल वेदर कंडीशंस में आप लोग लोकल विंड्स की बात कर सकते हैं कि लोकल विंड्स भी इन्हीं माउंटेन से निकल कर आती हैं। कई सारी जो अफ्रीकन अफ्रीका में माउंटेन्स है वहां से लोकल विंड्स आती हैं। सिरोको की बात करते हैं, फोहन की बात करते हैं, यहाँ पे चिनूक की बात करते हैं। सो ये सब एग्जाम्पल्स आप लोग दे सकते हैं। जितने एग्जाम्पल्स आप लोग देंगे, जितने मैप्स यहाँ बनाएंगे, उतने अच्छे मार्क्स आपको इस सवाल में मिलेंगे, right. So again not a very difficult question because straight forward question था, कुछ भी आपको इसमें एनालाइज करने की आवश्यकता नहीं थी। Uh, उसके बाद फिफ्टींथ क्वेश्चन की बात करें, how do the melting of the Arctic ice and glaciers of the Antarctic differently affect the weather pattern and the human activities on the earth. ये क्वेश्चन थोड़ा पेचीदा है और इसमें आपको थोड़ी डेप्थ में जानकारी मालूम होनी चाहिए कि एग्जैक्टली डिफरेंट क्या है कि आर्कटिक आइस की जो मेल्टिंग है वो वेदर पैटर्न्स पे किस तरीके से इंपैक्ट करेगी और अंटार्कटिक आइस की जो मेल्टिंग है वो असल में वेदर पैटर्न्स पे किस तरीके से इंपैक्ट कर सकती है। तो ये थोड़ा सा टेढ़ा है बिकॉज आर्कटिक आइस की मेल्टिंग का डायरेक्ट इंपैक्ट होता है ह्यूमन एक्टिविटीज के ऊपर, अंटार्कटिक आइस की मेल्टिंग का उतना बड़ा इंपैक्ट ह्यूमन एक्टिविटीज के ऊपर नहीं होता है। अगर आर्कटिक आइस की मेल्टिंग होती है, आपको एक उदाहरण देता हूं, तो एक नॉर्दर्न सी रूट के नाम से रूट है जो कि रशिया प्राइमरीली इस्तेमाल करता है और कभी-कभार जापान भी इस्तेमाल करता है, वो वाला रूट ओपन अप हो जाएगा। अगर वो रूट ओपन अप हो जाता है तो वो दुनिया भर की इकोनॉमिक ट्रेड में एक बहुत बड़ा लैंडमार्क मूवमेंट होगा। आज भी वो रूट इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर उसकी मेल्टिंग और हो जाती है तो ये रूट कंप्लीटली ओपन अप हो जाएगा, जिसकी वजह से ट्रेड जो कि आज की डेट में मैक्सिमम इंडियन और पैसिफिक ओशन में होती है, वो वाली ट्रेड आपकी कम हो सकती है। वहां से it can shift to the northern sea route as well. But यहां पर आपको नेगेटिव इंपैक्ट्स की बात भी करनी थी कि अगर आर्कटिक आइस की यहां पे मेल्टिंग होती है तो इसका सीधा इंपैक्ट कई सारे कॉन्टिनेंट्स के ऊपर सीधा सीधा होगा, बिकॉज जो मीन सी लेवल है वो यहां पर अफेक्ट होगा। अंटार्कटिक में अगर आपकी मेल्टिंग होती है तो ये कहीं ना कहीं इंपैक्ट कर सकता है हमारे एल्बिडो के ऊपर, क्योंकि यहां पर जो आइस कवर है ये बहुत ज्यादा है एंड अंटार्कटिक की जो मेल्टिंग है ये कहीं ना कहीं आपका वहां की जो लोकल बायोडाइवर्सिटी है उसके ऊपर इसका इंपैक्ट ज्यादा होगा as compare to the Arctic ice melting.
Not just that, Antarctic की जो मेल्टिंग है इसका जो इम्पैक्ट है ये इस एक इन जनरल आपका मीन सी लेवल पे तो इम्पैक्ट यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो अंटार्कटिक का इम्पैक्ट है इसका ह्यूमन एक्टिविटीज के ऊपर इम्पैक्ट कम होगा, ज़्यादा इम्पैक्ट इसका जो है ये बायोडाइवर्सिटी पे और आपकी जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके ऊपर देखने को मिलेगा। अगर हम लोग वेदर पैटर्न्स की बात करें तो इसको समझना थोड़ा और भी पेचीदा है, because Arctic का जो मेल्टिंग है ये अगेन अगर मीन सी लेवल पे सीधा सीधा इसका इंपैक्ट आएगा तो ये अलग आएगा और अंटार्कटिक का जो वेदर पैटर्न्स पे इंपैक्ट है ये थोड़ा सा अलग देखने को मिलेगा। ये अगेन आपका जो सवाल है इसलिए पूछा गया है because over the years we have seen the melting of the Larsen ice shelf. आपने सुना होगा बार बार इसको हमने सुर्खियों में कई बार डिस्कस भी किया है कि लार्सन सी की जो आइस शेल्फ है वो कितनी तेजी से यहाँ पे मेल्ट हो रही है और उसके क्या क्या इंप्लीकेशंस हमें देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट हमने इस तरह की डिस्कशंस भी करी हैं कि अगर नॉर्थ पोल और साउथ पोल में मेल्टिंग होती है तो उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं आपको आगे जाकर के कहीं ना कहीं आगे जाकर के मानसून पैटर्न्स के ऊपर भी देखने को मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर 17 काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन 2017 में भी UPSC के द्वारा पूछा गया था, हालांकि उस टाइम पर ये क्वेश्चन पूछा गया था from the topic of Indian society. यहां पर पूछा गया है what are the main socio economic implications arising out of the development of IT industries in major cities of India. This is a very very straightforward question कि क्या क्या इंप्लीकेशंस हैं। इसमें आपको अगेन ध्यान रखना है कि पॉजिटिव और नेगेटिव बातें दोनों मेंशन करनी होंगी। तो अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करें तो बाकी सवाल भी ज्यादा मुश्किल नहीं थे। हिस्ट्री के question, bhakti literature, very very straightforward question. उसके बाद आपसे पूछा गया है rise and growth of social religious reform movements with special reference to Young Bengal and Brahmo Samaj. ये भी आपका ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं था। Again as I told you कि इसमें the interpretation can change, it can, you can call it from modern India also, you can call it from art and culture also. And इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सोसाइटी क्वेश्चन की तो वो भी आपके क्वेश्चन ज़्यादा टेढ़े नहीं थे। क्वेश्चन नंबर 9 की बात करें, ट्राइबल नॉलेज किस तरीके से यूनिक है। आप सभी जानते हैं कि उनके जो सोशल सिस्टम्स हैं, उनके जो इकोनॉमिक सिस्टम्स हैं वो कितने यूनिक होते हैं, किस तरीके से वो लोग आपस में डील करते हैं। कई सारी सोसाइटीज़ मैटरनलिस्टिक सोसाइटीज़ हैं, जैसे आपकी नॉर्मल सोसाइटीज़ जो हैं वो पैटर्नलिस्टिक होती हैं। या फिर बात करते हैं कि आप एग्जाम्पल दे सकते हैं कि वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट है वो कितनी हद तक लोकल चीज़ों से इंस्पायर्ड है। एग्जाम्पल आपका जो ब्रिज, जो आपके लिविंग रूट्स के ब्रिजेस आपको देखने को मिलते हैं मेघालय में, जो सवाल भी पहले आ चुका है UPSC में। एंड उसके अलावा not just this, उनका जो मेडिसिन के क्षेत्र में उनकी जो नॉलेज है वो भी कितनी ज़्यादा इन डेप्थ है। उसके बाद the role of gig economy, ये क्वेश्चन, ये टॉपिक बहुत बार सुर्खियों में रहा है और इस बार इनफैक्ट विंटर सेशन में बात करी गई थी कि, कि गिग वर्कर्स को भी यहाँ पर आप लोग स्टैट्यूटरी स्टेटस दीजिए because इनको अभी तक रिकग्नाइज नहीं किया गया है लॉफुल तरीके से। तो ये भी आपका एक बहुत अच्छा टॉपिक है और current affairs टॉपिक है जो कि आपको देखने को मिला है। इसके बाद 18, 19, 20, 19 क्वेश्चन सीधा सीधा आपका क्वेश्चन पूछा गया है current affairs से कि what exactly is crypto currency और ये सोसाइटी को किस तरीके से इंपैक्ट करती है और क्या ये इंडियन सोसाइटी को भी इंपैक्ट करती आई है। तो इसमें Again straight forward question from the topic of current affairs. आपको बताना था कि किस तरीके से क्रिप्टो करेंसी के जो मायने हैं वो काफ़ी ज़्यादा बदल चुके हैं और इसने इंडियन सोसाइटी को काफ़ी बड़े रूप से प्रभावित किया है, बिकॉज आज के टाइम पे काफ़ी सारे लोग हैं जो कि पहले ट्रेडिंग नहीं करते थे, वो ट्रेडिंग करने लग गए हैं। वेल्थ को जनरेट करने के तरीके काफ़ी बदल चुके हैं, वेल्थ को देखने के तरीके बदल चुके हैं। ये चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन कर सकते थे। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ पॉपुलेशन एजुकेशन, इसमें क्या है कि हम लोग बात करते हैं कि किस तरीके से पॉपुलेशन को हमें कंट्रोल में रखना चाहिए। कभी भी आप ये वर्ड यूज ना करें कि पॉपुलेशन को कम करना है, पॉपुलेशन को किस तरीके से कंट्रोल में रखना चाहिए and what are the measures to achieve them in India in detail. तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जिसके चलते आप लोग पॉपुलेशन को आप लोग अच्छे तरीके से रेगुलेट और कंट्रोल कर सकते हैं। Question number 20, how does Indian society maintain continuity in the traditional social values, enumerate the changes taking places in it. तो इसमें कई सारी चीज़ें आप लोग बता सकते हैं कि किस तरीके से शादी ब्याह के तरीके आज भी वैसे ही चलते आ रहे हैं, अरेंज मैरिजेस आज भी चलती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बदलाव भी देखने को मिल रहे हैं, लव मैरिजेस का भी ट्रेंड देखने को मिल रहा है, डाइवोर्सेस का भी ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। इस तरीके से आप कई सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं कि आ, आ, मतलब आ, पैसे को पहले किस तरीके से देखते थे, आज लेकिन पैसे को देखने के तरीके बदल चुके हैं। एंड दीज आर खाने पीने के तरीके आपके पहले कैसे थे, आप जो है घरों में अभी भी कुछ लोग नीचे बैठ के खाना खाते हैं, कुछ लोग हाथ से खाना खाते हैं, लेकिन आपके आगे जाके चीज़ों में बदलाव भी आया है, हम लोग पिज़्ज़ा बर्गर भी खाने लगे हैं। तो these, these are all very open ended questions, आप चाहें जिस भी तरीके से अटेम्प्ट कर सकते थे। बट जो मेन चीज़ मैं आपको यहाँ बोलना चाहता हूँ वो ये है कि ये कहीं ना कहीं आपसे जो सवाल पूछे गए हैं बहुत ही simple current affairs based questions पूछे गए हैं, घबराने वाली बात नहीं है। This is a good thing, good message कि अब upsc का पेपर जो है वो इस साल आसान पूछा गया है। सो ये जिन्होंने पेपर दिया है उनके लिए तो और अच्छी बात है, because you must, you must be scoring high in this paper, specially after seeing the essay paper yesterday. ये एक बहुत बड़ा रिलीफ था आपके लिए। और जो लोग अगले साल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छी बात यह है कि upsc करंट को फोकस दे रही है और आप लोग अगर करंट पे अपना टाइम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। डिटेल्ड analysis हम लोग किसी और वीडियो में डेफिनेटली करेंगे। जाने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप लोग अपनी तैयारी को शुरू करना चाहते हैं तो ये आप अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं using this referral code ANIUPSC। आप लोग कोर्सेज को बाय कर सकते हैं और ये वाला कॉम्बो ऑफर है जो कि आप यहाँ पे ले सकते हैं, स्पेशली अगर आप लोग 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें आपको ये फायदे मिलेंगे और ये वाले बैचेस आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। साथ ही में कॉम्बैट में हिस्सा ले लीजिए कल के दिन by using the code ANIUPSC. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.